हेलो गाईज वेल्कम बैक तो माई चैनल स्पाइस फ्यूर इंग्लिस गाईज अगर आप भी अपने इंग्लिस इंप्रूब करना चाहते हैं तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंप्रूटेंट होने वाला है क्योंकि आज की वीडियो में आप बहुत सार कोई चीक पुकार हू हला नहीं होगा सब सोना उतार के बैग में डाल दो आप सभी के पास बस दस से बारा मिनट का समय है आप सभी के पास बस दस से बारा मिनट का समय है जेब में क्या छिपाया है मैंने कहा हाथ ऊपर कर के पकेट में हाथ तो बोलते की वाई आर्यू करिंग स्वीट्स अवे गुलाव जाओ उन क्यों रखा है तब यह बोलतेगा इस कि जे फटी है बेटा इस पॉकेड़ी स्टॉर्ण सन जे फटी है बेटा मेरी नजरों से ओजल हो जा get lost of my sight get lost of my sight मेरी नजरों से ओजल हो जा कोई मेरे हाथ धोनी के लिए एसीड तो दो someone bring some acid to wash my hands someone bring some acid to wash my hands कोई मेरे हाथ धोनी के लिए एसीड तो दो तुम दोनों नजर रखो you two keep and I you two keep and I हम लोग निकल रहे हैं योजना के अनुशार मुझे हनुआन मंदिर के पीछे मिल we are living as plant meet me behind हनुआन टेमपल we are living as plant meet me behind हनुआन टेमपल हम लोग निकल रहे हैं योजना के अनुसार मुझे हनुमान मंदिर के पीछे मिल कहने के यह मतलब है कि जो हम लोग प्लान बनाये थे उसके अनुसार मुझसे हनुमान मंदिर के पीछे मिलो We are leaving as planned meet me behind हनुमान temple मेरा नाम चुलो पांडे है उर्फ लोविन हुट पांडे my name is चुलो पांडे यान अच्छा जूल पांडे है उर्फ लोविन हुट पांडे मैं मेरा नाम चुल्बन पांडे है wyp bekie Robinhood Pande , या आप इसको ऐसे बोल सकते है my name is Shulubul Pande alias Robinhood pande दिख नहीं रहा है कि पानी भरा है can't you see the waters overflowing can't you see the waters overflowing दिख नहीं रहा है कि पानी भराय है can't you see the waters अकल नहीं है क्या यह बोल दी गाज कि इस उम्र में इस उम्र में तब यह बोल दी गाज कि सीखने और सिखाने की कोई उम्र नहीं होती Learning has nothing to do with age Learning has nothing to do with age सीखने और सिखाने की कोई उम्र नहीं होती यहाँ पे गाज यह बोल रहे कि क्या मैं तुम्हें कुछ सिखाऊं Can I teach you something इस उम्र में At this age Learning has nothing to do with age Learning has nothing to do with age सीखने और सिखाने की कोई उम्र नहीं होती बेवज़ तुम मेरी पत्नी को होश मे ला रहे हो unnecessarily you are making my wife conscious unnecessarily you are making my wife conscious बेवज़ा तुम मेरी पत्नी को होश मे ला रहे हो भाईया आपने तुम मुझे भ्रहमित कर दिया brother you got me confused brother you got me confused भाईया आपने तुम मुझे भ्रहमित कर दिया brother you got me confused चूजड शर प्लीज आप जल्दी कुछ कीजिये नहीं तो वो लड़कियों को उठाकर ले जाएंगे नहीं तो वो लड़कियों को उठाकर ले जाएंगे उनकी जिंदिगी बर्बाद हो जाएगी यह वोलता है guys कि मैं उनकी जिन्दगी बरबाद नहीं होने दूगा I won't let their lives be ruined मैं उनकी जिन्दगी बरबाद नहीं होने दूगा यहाँ पे guys कुछ गुंडे कुछ लड़कियों को लेके जा रहे हैं तभी आके बोलती है कि sir please do something immediately otherwise they will take the girls away sir please आप जल्दी कुछ कीजिए sir please do something immediately otherwise they will take the girls away नहीं तो वो लड़कियों को उठा कर ले जाएंगे उनकी जिन्दगी बरबाद हो जाएगी their lives will be ruined their lives will be ruined उनकी जिन्दगी बरबाद हो जाएगी मैं उनकी जिन्दगी बरबाद नहीं होने दूगा I won't let their lives be ruined what are you doing you will get dizzy what are you doing you will get dizzy क्या कर रहा है तुझे चक्कर आ जाएगा guys ये गोल गोल घूम रहा था तब ये बोलते है कि क्या कर रहा है तुझे चक्कर आ जाएगा what are you doing you will get dizzy मैं बताओ तुम्हें इनमें बहन जैसी feeling क्यों आ रही है I will tell you why she seems like a sister to you I will tell you why she seems like a sister to you मैं बताओ तुम्हें इनमें बहन जैसी feeling क्यों आ रही है कहने का ये मतलब में मैं बताओ तुम्हें ये बहन की तरह क्यों लग रही है I will tell you why she seems like a sister to you क्योंकि मुझे इनमें पत्नी जैसी feeling आ रही है because she seems like my wife to me because she seems like my wife to me क्योंकि मुझे यह मेरी पत्नी की तरह लग रही है क्योंकि मुझे इनमें मेरी पत्नी की जैसी feeling आ रही है because she seems like my wife to me यहाँ पे यह बोल रहा है कि मैं बताओ तुम्हें इनमें बहन जैसी feeling क्यों आ रही है अपने भाई से बोल रहा है कि I will tell you why she seems like a sister to you तुम्हें बहन की तरह क्यों लग रही है क्योंकि मुझे इनमें पत्नी जैसी feeling आ रही है क्योंकि यह मेरी पत्नी की तरह लग रही है because she seems like my wife to me हमें मक्खी के लिए लड़की ढूडने पड़ेगी यहां पर इसकी बहा बोल रही है कि हमें मक्खी के लिए लड़की ढूडने पड़ेगी तो इसकी माह बोलती है कि we will have to find someone for मक्खी हमें मक्खी के लिए लड़की ढूडने पड़ेगी न तू तो किसी को भगा के ले आएगा या लव मेरस कर लेगा तू किसी को भगा के लेके आएगा या लब मेरिश कर लेगा देखो खुशी कितनी जल्दी सीख जाती है न यहाँ पी अपनी मा से बोल रहे है लुक मॉम खुशी इस सचा फास्ट लर्नर देखो खुशी कितनी जल्दी सीख जाती है न तब इसकी मा बोलती है गाईज अच्छी बात है जल्दी इसे घर समालना भी सीखना पड़ेगा अच्छी बात है जल्दी इसे घर समालना भी सीखना होगा गाईज की शादी होने वाली है तब यही बोल रहे हैं कि अच्छी बात है जल्दी इसे घर समालना भी सीखना पड़ेगा अभी 4-5 साल नहीं जब तक पढ़ाई नहीं पूरी हो जाती तब यह गाईज लड़की बोल रहे कि Not for a couple of more years until I finish my studies Not for a couple of more years until I finish my studies अभी 4-5 साल नहीं जब तक पढ़ाई नहीं पूरी हो जाती अच्छी बात है जल्दी इसे घर समालने भी सीखना पड़ेगा अभी 4-5 साल तक नहीं जब तक पढ़ाई नहीं पूरी होती Not for a couple of more years until I finish my studies तब इसकी बहन बोलती है गाईज की वो तुझे पढ़ाएंगे लिखाएंगे और डॉक्टर बनाएंगे वो तुझे पढ़ाएंगे लिखाएंगे और डॉक्टर बनाएंगे दरसल वो दहज लेने के बजाए दहज देगा आजकल उनके जैसे लड़के मिलना मुश्किल है कास मुझे भी कोई ऐसा मिल जाए यहाँ पर गाईज यह बोल रही है कि वो तुझे पढ़ाएंगे लिखाएंगे और डॉक्टर बनाएंगे दरसल वो दहज लेने के बजाए दहज देगा आजकल उनके जैसे लड़के मिलना मुश्किल है आजकल उनके जैसे लड़के मिलना मुश्किल है लाइक हिम टू काश मुझे भी कोई ऐसा मिल जाए वेल गाइज आज कल इस वीडियो में इतना ही जरू बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिए कॉमेंट करके जरू बताइए गाइज अगर आप इस चैनल पर नय है तो प् कि आपने इंग्लिश को इंप्रूब पर सकें वेल गाइज मैं आपसे एक लिए वीडियो मिलता हूं तिल एंट टेक केर कीप रक्टूसिंग थैक्स वरोचिंग थैक्स